बच्चों, पिछले वीडियो में हमने घन, क्यूब और उसके नेट के बारे में जाना। इस वीडियो में हम और त्रिआयामी थ्री डायमेंशनल आकारों और उनके नेट के बारे में जानेंगे। जब चंदा अप्पू की पार्टी में पहुंची तो उसने देखा कि वहां बहुत सारे लोग थे। चंदा ने देखा कि बब्बन अप्पू के लिए इस तरह के आकार का पेंसिल बॉक्स लाया है। चंदा सोच रही है कि यदि उसे इस आकार का बॉक्स बनाना होता तो वो ये कैसे कर पाती। बच्चों, क्या आप इस आकार को पहचान सकते हैं? जी हां, ये एक त्रिकोणीय प्रिज्म, ट्रायंगुलर प्रिज्म है। त्रिकोणीय प्रिज्म, ट्रायंगुलर प्रिज्म एक त्रिआयामी थ्री डायमेंशनल आकार है जिसकी कुल पांच सतहें फेसेस हैं, जिनमें से दो त्रिकोण ट्रायंगल और बाकी तीन सतहें फेसेस आयत रेक्टेंगल होती हैं। क्या आप इस त्रिकोणीय प्रिज्म, ट्रायंगुलर प्रिज्म के नेट की आकृति बना सकते हैं? आइए इसे करने के लिए हम इस प्रिज्म को खोलें। हम इस तरह से दाईं आयताकार सतह रेक्टेंगुलर फेस को खोलकर नेट की आकृति बनाना शुरू कर सकते हैं। फिर हम इस तरह से बाईं आयताकार सतह रेक्टेंगुलर फेस को भी खोल सकते हैं। फिर हम अंत में बची हुई दोनों त्रिकोणीय सतहों ट्रायंगुलर फेसेस को इस तरह से खोलकर त्रिकोणीय प्रिज्म, ट्रायंगुलर प्रिज्म के नेट की आकृति बना सकते हैं। बच्चों, क्या आप त्रिकोणीय प्रिज्म, ट्रायंगुलर प्रिज्म के नेट की कोई और आकृति बना सकते हैं? आप वीडियो को रोककर इसका उत्तर ढूंढ सकते हैं। शाबाश बच्चों, आप इन तरहों से भी एक त्रिकोणीय प्रिज्म, ट्रायंगुलर प्रिज्म के नेट की आकृति बना सकते हैं। आपने इन नेट की आकृतियों को बनाकर चंदा की उलझन सुलझा दी। आइए देखें अब चंदा क्या कर रही है। चंदा ने अब पार्टी में सभी लोगों को इस आकार की टोपी पहने देखा। वो सोच रही है कि ये कौन सा आकार है और इसके नेट की आकृति कैसी नजर आएगी। क्या आप टोपी के आकार को पहचानते हैं? ये एक खुला शंकु, ओपन कोन है। ये एक त्रिआयामी थ्री डायमेंशनल आकार है जिसकी केवल एक घुमावदार सतह कर्व्ड फेस है।
चंदा ने खुले शंकु ओपन कोन के नेट की आकृति को जानने के लिए एक टोपी ली और उसे इस तरह से खोल दिया। बच्चों, एक खुले शंकु ओपन कोन का नेट इस आकृति की तरह नजर आता है। चंदा ने पार्टी में इस तरह के दो और आकार देखे। क्या आप चंदा को इन आकारों के नेट की आकृतियां बनाने में मदद कर सकते हैं? आप वीडियो को पॉज करके इसका उत्तर ढूंढ सकते हैं। बच्चों, आपने इनके बिल्कुल सही उत्तर ढूंढे हैं। आप इन तरीकों से भी आकृतियां बना सकते हैं। चंदा अब पार्टी में घूम घूम कर और भी आकारों को देख रही है और उनके नेट की आकृतियों को कैसे बनाया जा सकता है ये सोच रही है। आप भी अपने आसपास की वस्तुओं के आकारों को देखिए और उनके नेट की आकृतियां बनाने की कोशिश कीजिए। बच्चों, इस पाठ में हमने त्रिकोणीय प्रिज्म, ट्रायंगुलर प्रिज्म, खुला शंकु, ओपन कोन और अन्य त्रिआयामी थ्री डायमेंशनल आकारों के नेट के बारे में जाना।